सल्मान खान की अबकमिंग फिल्म ट्यूब लाइट कभीर खान के निर्देशन में बन रही है फिल्म के पहले शेड्यूल की शूटिंग लद्दाप में पूरी हो चुकी है जबकि फिल्म के दूसरे शेड्यूल की शूटिंग मनाली में शुरू हो चुकी है बहराल फिल्म के सेट से कई तस्वीरे लीक हुई है जहां सल्मान खान शूटिंग करते दिख रहे है इन तस्वीरों में ज्यादा तर सल्मान खान स्वेटर पहने आम आदमी जैसे दिख रहे हैं ठीक वैसा ही जैसा लोग उन्हें फिल्म बजरंगी भाईजान में दिया गया था बता दे कि बजरंगी भाईजान के निर्देशक भी कबीर खान थे और ट्यूबलाइट का निर्देशन भी वही कर रहे हैं सूत्रों की माने तो बजरंगी भाईजान की तरह ट्यूबलाइट भी यूमन एंगल पर बनी फिल्म है और ट्यूबलाइट एक लव स्टोरी है जो 1962 के इंडो-चीनी लड़ाई पर आधारित है कबिर खान के निर्देशन में बन रही ये फिल्म साल 2017 के ईद पर रिलीस होगी बता दें कि ये सलमान खान और कबिर खान की साथ में तीसरी फिल्म होगी इस फिल्म में सलमान के साथ चाइनीज अक्ट्रिस जूजू और सलमान के भाई सोहेल खान नजर आएंगे